दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि जब ketu grah kundli के dusre ghar में बैठा होता है तो जातक को क्या-क्या फल देता है और इसके क्या-क्या उपाय करने चाहिए। दोस्तों, ये फलादेश मैं आपको सभी बारह जन्म लगन कुंडलियों के हिसाब से बताने वाला हूं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं मेष लगन की kundli की। तो दोस्तों, इस लगन kundli में केतु अगर dusre ghar में बैठा है तो यहाँ पे वृष राशि में होगा। तो आपको पता है कि केतु वृष राशि में और मिथुन राशि में नीच का माना गया है। तो अगर यहाँ पे ketu dusre ghar में वृष राशि में बैठा है तो ये यहाँ पे खराब फल ही देगा। वजह ये क्योंकि ये नीच राशि में बैठा है। दूसरा घर दोस्तों हमारा होता है धन का, पारिवारिक सुख दुख का, वाणी का, नाक, मुख, गले का। अगर यहाँ पे केतु बैठा है नीच का तो इन सब में जातक को खराब फल मिलेंगे। जातक धन इकट्ठा नहीं कर पाएगा। जातक की वाणी कठोर होगी, परिवार पारिवारिक सुख में कमी आएगी। इसके अलावा जातक को मुख संबंधी कोई ना कोई रोग हो सकता है, क्योंकि यहाँ पे केतु नीच का बैठा है तो ज़्यादातर अपनी दशा अंतर्दशा में खराब फल देगा। इसके अलावा यहाँ से केतु की पांचवीं दृष्टि पड़ेगी छठे घर के ऊपर, तो इससे रिलेटेड भी जातक को खराब फल मिलेंगे, यानी कि जातक शत्रुओं से परेशान रहेगा, जातक कर्जदार होगा केतु की दशा अंतर्दशा में, और जातक रोगी भी होगा। सातवीं दृष्टि पड़ेगी आठवें घर के ऊपर, जीवन में संघर्ष बना रहेगा, खासतौर पे शुरुआती जीवन में। इसके अलावा नौवीं दृष्टि पड़ेगी नौकरी व्यापार के घर के ऊपर, तो रोजी के रोजगार का भी सुख जातक को अच्छी तरह से नहीं मिल पाएगा। नौकरी व्यापार संबंधी भी जातक को परेशानियां बनी रहेंगी। तो यहाँ पे आप अगर केतु क्योंकि आपका dusre ghar में बैठे तो राहु आठवें घर में होगा, तो यानी कि दोनों की आपको शांति करनी पड़ेगी। दोनों की वस्तु का दान जरूर करें। शनिवार के दिन केतु की वस्तु का दान किया करें, जैसे कि कुत्ते को रोटी डालती, कौवे कुत्ते को रोटी डालें, मछलियों को आटा डालें, चींटियों को आटा डालें। तो इसके अलावा दूसरे ग्रहों के साथ इसकी युति जरूर देख लें। तो दोस्तों बात करते हैं युति की। अगर ketu grah के साथ पंचमेश यानी कि संतान का स्वामी सूर्य यहाँ पे बैठा है तो सूर्य खराब फल देगा। जातक को विद्या संबंधी परेशानियां आएंगी और संतान संबंधी परेशानियां आएंगी, क्योंकि सूर्य यहाँ पे अच्छा है लेकिन केतु नीच का बैठा है। केतु सूर्य के अच्छे फलों को कम करेगा। संतान संबंधी परेशानियां खासतौर पे पुत्र संतान विलंब से होगी। तो इसलिए केतु की शांति करें और सूर्य को बलवान करें यहाँ पे, क्योंकि सूर्य इस kundli में योग कारक है। अगर ketu grah के साथ चंद्रमा बैठा है जो कि माता का स्वामी है, चौथे घर का स्वामी, केतु चंद्रमा यहाँ पे उच्च का हो जाएगा, जिसके कारण जातक धनवान होगा। लेकिन अगर चंद्रमा की डिग्री कम है तो आप उसका रत्न जरूर धारण करें यहाँ पे। अगर यहाँ पे मंगल बैठा है तो जातक खर्चीले स्वभाव का होगा और मुंह फुट व्यक्ति होगा।
अगर यहाँ पे बुध ग्रह बैठा है तो जातक दंत रोगी होगा। अगर बृहस्पति बैठे जो कि खर्च का स्वामी है, जातक खर्चीले स्वभाव का होगा। अगर शुक्र बैठा है, क्योंकि वृष राशि शुक्र की है, जातक काफी धनवान होगा, क्योंकि विवाह का स्वामी भी है, विवाह के बाद जातक धनवान होगा। तो अगर यहाँ पे शुक्र की डिग्री कम है या अस्त है तो उसका आप रत्न जरूर धारण करें और केतु की शांति करें। अगर शनि बैठे, शनि भी यहाँ पे मिश्रित फल ही देगा। तो दोस्तों यहाँ पे केतु की शांति करनी बहुत ही जरूरी है, क्योंकि केतु आपको ज़्यादातर खराब फल ही देगा, क्योंकि नीच का बैठा है यहाँ पे, तो वो अपनी दशा में खासतौर पे खराब फल देगा। तो दोस्तों बात करते हैं वृष लगन की कुंडली की। इस लगन कुंडली में भी अगर ketu dusre ghar में बैठा है तो यहाँ पे मिथुन राशि में केतु नीच का हो जाएगा, जो कि खराब फल देगा। इस घर से जितने भी रिलेटेड हैं उन सब में खराब फल देगा, यानी कि धन, जातक धन कमाता जरूर है लेकिन धन का खर्च होता जाएगा। कुटुंब के सुख में परेशानियां परिवार से नहीं बनेगी। इसके अलावा जातक की वाणी कठोर होगी, मुख संबंधी कोई ना कोई रोग हो सकता है। तो यहाँ से भी जातक को खराब फल ही मिलेंगे केतु की वजह से। केतु की शांति करनी बहुत ही जरूरी है, क्योंकि केतु यहाँ पे भी नीच का हो जाएगा। आर्थिक तंगी के कारण परेशानियों का सामना करना पड़ेगा। जातक क्रोधी स्वभाव का होगा। और यहाँ से पांचवी दृष्टि पड़ेगी छठे घर के ऊपर, जो कि शत्रु रोग कर्जा का है, तो जातक को शत्रु परेशान करेंगे, जातक रोगी होगा, कर्जदार होगा, खासतौर पे केतु की दशा अंतर्दशा में। केतु की सातवीं दृष्टि पड़ेगी उच्च राशि के ऊपर, जातक की उम्र लंबी होगी। यहाँ से नौवीं दृष्टि पड़ेगी दसम भाव के ऊपर, नौकरी व्यापार संबंधी भी काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ेगा, खासतौर पे केतु की दशा में। तो दोस्तों यहाँ पे दूसरी बात नोट करें, यहाँ पे अगर बुध ग्रह की कुंडली में प्लेसमेंट अच्छी है, क्योंकि इस कुंडली में धन का कारक दूसरे घर का जो स्वामी है वो बुध है, अगर बुध अच्छे घर में बैठा है तो जातक धनवान जरूर होगा। तो सही फल देश के लिए बुध ग्रह की प्लेसमेंट जरूर देखें। तो यहाँ पे केतु नीच का, इसकी शांति करते रहें। शनिवार को, शनिवार के दिन केतु की वस्तु का दान आप करते रहें। तो इसके अलावा तो दोस्तों बात करते हैं यहाँ पे युति की। अगर ketu grah के साथ, क्योंकि केतु नीच का बैठा है, चाहे यहाँ पे कोई भी ग्रह हो वो भी केतु की वजह से खराब फल देगा। तो यहाँ पे केतु की आप डिग्री कम करें, डिग्री कम करने के लिए उसकी वस्तु का दान निरंतर करना होगा। अगर यहाँ पे ketu grah के साथ सूर्य ग्रह बैठे जो कि माता मकान वाहन का स्वामी है, तो यहाँ पे जाने से ketu grah के साथ होने से माता मकान वाहन के सुख में कमी आएगी और धन संबंधी परेशानियाँ। अगर चंद्रमा बैठा है तो मित्रों पर रुपया खर्च होगा, कर्ज की स्थिति आती रहेगी। अगर मंगल बैठा जो कि खर्च का स्वामी है, जातक खर्च अधिक करेगा, आर्थिक तंगी रहेगी।
अगर यहाँ पे बुध बैठा है जो कि बुध की राशि है, तो जातक धनी होगा, पर धन के गड़े में छोटा छेद है, उसकी सुरक्षा करनी होगी। यानी कि जातक धन जरूर कमाएगा, काफ़ी धन कमाएगा, लेकिन धन खर्च होता रहेगा केतु की वजह से। तो इसके लिए बुध ग्रह बुध ग्रह अगर अस्त बैठा है डिग्री कम है, उसका रत्न धारण करें यहाँ पे और केतु की शांति करें। अगर ketu grah के साथ बृहस्पति बैठा है तो थोड़ी सी वाणी रुकी होगी, कमाई धीमी गति से होगी। अगर ketu grah के साथ शुक्र ग्रह बैठा है तो मेहनत से धन मिलेगा, पर बीमारी में खर्च होगा, क्योंकि बीमारी, क्योंकि छठे घर का स्वामी है शुक्र, जो कि रोग कर्जा का है, शत्रु का है। तो अगर यहाँ पे शनि बैठा है जो कि भाग्य का स्वामी, जातक भाग्यशाली होगा और धनी होगा। तो यहाँ पे केतु नीच का होगा और राहु भी यहाँ पे आठवें घर में नीच का होगा। तो दोनों की शांति बहुत ही जरूरी है। तो दोस्तों बात करते हैं मिथुन लगन की kundli की। इस लगन kundli में ketu grah dusre ghar में कर्क राशि में, यानी कि अपने शत्रु चंद्रमा की राशि में बैठा होगा। यहाँ पे भी केतु खराब फल ही देगा, क्योंकि ये शत्रु राशि में बैठा है तो ज़्यादातर खराब फल ही देगा। जातक को धन संबंधी परेशानी जरूर आएंगी, धन खर्च होता रहेगा, कुटुंब के सुख में कमी आएगी, वाणी भी जातक की कठोर होगी, आर्थिक परेशानियां जरूर आएंगी। चंद्रमा की राशि है, मानसिक चिंता रहेगी। यहाँ पे भी चंद केतु खराब फल ही देगा। तो उच्च विद्या में भी बंधाएं, आर्थिक उलझने, व्यर्थ के खर्च, भाई बंधुओं के सुख में कमी। तो लेकिन अगर चंद्रमा कुछ अच्छा बैठा है, उच्च राशि में बैठा है, उसकी डिग्री अच्छी है, तो केतु के बुरे फलों में कमी आ सकती है। जातक धनवान होगा जरूर। तो यहाँ पे भी आप केतु की शांति जरूर करें, केतु की वस्तु का दान किया करें शनिवार के दिन, क्योंकि यहाँ पे भी केतु आपको खराब फल ही देगा। यहाँ से केतु की पांचवी दृष्टि पड़ेगी छठे घर के ऊपर, उससे रिलेटेड भी खराब फल मिलेंगे। शत्रु रोग कर्जा जातक को परेशान करेगा। और सातवीं दृष्टि पड़ेगी आठवें घर के ऊपर, गुप्त रोग भी जातक को हो सकता है, बीमारी का भय रहेगा, क्योंकि यहाँ पे राहु बैठा होगा। तो केतु की दशा अंतर्दशा खराब फल देगी। धन इकट्ठा करने के मामले में बहुत संघर्ष करना पड़ेगा, पर धन जातक इकट्ठा नहीं कर पाएगा। और यहाँ से नौवीं दृष्टि पड़ेगी दसम भाव के ऊपर, नौकरी व्यापार संबंधी भी बहुत ज़्यादा परेशानियां जातक को आती रहेंगी। तो तो दोस्तों अगर यहाँ पे ketu grah के साथ चंद्रमा बैठा है, जातक धनवान जरूर होगा, लेकिन केतु की वजह से जातक का धन खर्च होता जाएगा। तो यहाँ पे आप एक नोट करें बात, चंद्रमा को बलवान करें, यानी कि उसकी डिग्री बढ़ाने के लिए उसका रत्न जरूर धारण करें और केतु की शांति करते रहें, यानी कि केतु की वस्तु का दान आप करते रहें। और अगर यहाँ पे सूर्य ग्रह बैठे केतु के साथ, केतु के साथ युति करके, तब भी धन इकट्ठा करने के मामले में जातक को काफ़ी संघर्ष करना पड़ेगा।
तो इसके अलावा अगर ketu grah के साथ मंगल बैठा है, जो कि छठे घर का और ग्यारहवें घर का स्वामी, यहाँ पे केतु के साथ मंगल बैठा है, तो मंगल यहाँ पे नीच का हो जाएगा, जिसकी वजह से कुटुंब में विवाद यानी कि परिवार वालों से विवाद होगा, धन इकट्ठा करने में बहुत ज़्यादा परेशानी का सामना करना पड़ेगा, वाणी कठोर होगी। यहाँ पे मंगल की भी शांति करनी पड़ेगी, केतु की भी शांति करें, मंगल की भी शांति करें। बुध बैठा है तो धन के अधिक खर्च करने से मानसिक चिंता बनी रहेगी। इसके अलावा अगर यहाँ पे बृहस्पति बैठा है तो जातक, क्योंकि बृहस्पति उच्च का हो जाएगा, यहाँ पे बृहस्पति अच्छे फल देगा, जातक धर्म गुरु होगा या धार्मिक वक्ता होगा। तो यहाँ पे बृहस्पति बैठा है तो उसकी डिग्री बढ़ाएं, यानी कि रतन धारण करें, उस अगर उसकी डिग्री कम है या अस्त है, और केतु की शांति करें। तो शुक्र बैठा है, धन खर्च के प्रति जातक की चिंता बनी रहेगी। शनि बैठे तब भी जातक का धन इकट्ठा नहीं हो पाएगा। तो यहाँ पे यही है कि आप केतु की शांति करते रहे, हो सके तो इसके मंत्रों को सिद्ध जरूर करें। इसके अलावा आप सुबह शाम श्री सूक्त का पाठ भी कर सकते हैं। तो दोस्तों बात करते हैं कर्क लगन की kundli की। इस लगन kundli में केतु लग्नेश चंद्रमा का शत्रु है और अगर शत्रु राशि में बैठा होगा तो यहाँ पे भी खराब फल देगा, क्योंकि केतु सूर्य ग्रह की राशि में बैठा है। यहाँ पे सिंह राशि सूर्य की राशि है जो कि शत्रु की राशि है केतु की, तो यहाँ पर भी केतु खराब फल देगा। तो जातक क्योंकि धन के घर में बैठे धन संबंधी परेशानियां, जातक को धन की तंगी तथा पारिवारिक परेशानियों का सामना करना पड़ेगा, क्योंकि ये परिवार का घर है तो परिवार वालों से भी कम बनेगी। वाणी का भी स्वामी है तो वाणी भी जातक की कठोर होगी। तो बिजनेस में भी क्योंकि यहाँ से बृहस्पति की और केतु की दसम दृष्टि पड़ रही नौकरी व्यापार के ऊपर, तो जातक को बिजनेस में भी कठिन मेहनत के बाद भी आमदन के साथ नहीं बन पाते। सातवीं दृष्टि पड़ेगी यहाँ पे आठवें घर के ऊपर, जिसके घर जीवन में संघर्ष और उलझनों काफ़ी आएंगी। जातक का जीवन संघर्षमय होगा क्योंकि यहाँ पे राहु होगा, तो खर्च भी अधिक होगा, आमदन कम होगी, खर्च अधिक होगा। ठोडी पर तिल या चोड़ आदि का चिन्ह होता है जातक के, तो यहाँ पे जातक क्रोधी स्वभाव का होगा। तो कुल मिलाकर यहाँ पे भी आप केतु की शांति जरूर करें और सूर्य के सूर्य ग्रह की kundli में प्लेसमेंट देखें। अगर धन संबंधी परेशानी आ रही है तो सूर्य ग्रह के मंत्रों को सिद्ध करें और केतु की शांति करें। तो इसके अलावा केतु की यहाँ से पांचवी दृष्टि पड़ेगी छठे घर के ऊपर। इन सब में भी चाहे ये उच्च की राशि है तो फिर भी जातक को शत्रु रोग और कर्जा परेशान करते रहेंगे, खासतौर पे केतु की दशा दशा में अगर बृहस्पति की kundli में प्लेसमेंट अच्छी ना हुई तो। और यहाँ से दसम दृष्टि पड़ेगी नौकरी व्यापार संबंधी भी परेशानियाँ और जीवन में संघर्ष रहेगा। सातवीं दृष्टि पड़ेगी यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे राहु भी होगा तो जातक का जीवन संघर्ष में ही होगा।
तो दोस्तों बात करते हैं अगर ketu grah के साथ ही यहाँ पे युति करके सूर्य ग्रह बैठे जो कि सूर्य की राशि है तो जातक बहुत ज़्यादा धनवान होगा। लेकिन आप दोनों की डिग्री जरूर देख लें। अगर सूर्य ग्रह की डिग्री कम है तो उसे बलवान करें, उसका रत्न धारण करें और केतु की शांति करें, क्योंकि केतु जातक का धन खर्च करता रहेगा। अगर चंद्रमा बैठे है तो भी जातक धनवान होगा, लेकिन मध्य आयु के बाद ही जातक धनवान होगा। मंगल बैठा है तो जातक जातक को तकनीकी विद्या में सफलता देगा यहाँ पे मंगल। पर वाणी पर नियंत्रण ना होने की वजह से जातक का परिजनों से विरोध होगा। अगर बुध बैठा है तो वाणी में हकलाहट देगा, थोड़ी सी वाणी में हकलाहट होगी जातक के। तो जा, और जातक को धन इकट्ठा करने में काफ़ी परेशानियों का सामना भी करना पड़ेगा। इसके अलावा यहाँ पे अगर ketu grah के साथ भाग्य का स्वामी बृहस्पति बैठा है तो बृहस्पति होने से जातक भाग्यशाली होगा, धनी होगा। शुक्र बैठा है, शुक्र भी अच्छे फल देगा, जातक को सुखी जीवन देगा, जातक व्यापार से धन कमाएगा, जातक की वाणी भी अच्छी होगी, विलासप्रिय होगी। तो शनि बैठे, शनि यहाँ पे कुछ खराब फल देगा, क्योंकि शनि की ये शत्रु राशि है तो आर्थिक परेशानी जातक को रहेंगी। तो उपाय यही है कि आप केतु की शांति जरूर करें, क्योंकि केतु यहाँ पे शत्रु राशि में बैठा है। तो हो सके तो केतु के मंत्रों को सिद्ध करें। केतु का मंत्र है ओम केम केतवे नमः। इस मंत्र की संख्या को कंप्लीट करें। तो दोस्तों बात करते हैं सिंह लगन की kundli की। यहाँ पे भी केतु लग्नेश सूर्य ग्रह का शत्रु है और अगर दूसरे घर में चला जाएगा कन्या राशि में तो यहाँ पे शत्रु राशि में होने से यहाँ पे भी केतु खराब फल ही देगा। खराब फल क्या देगा? धन संबंधी परेशानी आएंगी, वाणी जातक की कठोर होगी, कटु वचन बोलने वाला होगा, मुख रोगी होगा, पारिवारिक सुख में कमी आएगी। जातक काफ़ी मेहनत करके धन कमाता है लेकिन धन खर्च होता जाएगा। लेकिन आप बुध ग्रह की प्लेसमेंट kundli में जरूर देखें, अगर बुध अच्छा है तो जातक धनवान जरूर होगा, लेकिन जातक का धन भी अधिक खर्च होगा। इसके अलावा केतु अगर यहाँ पे पाप ग्रहों के साथ बैठा है या पापी ग्रहों की दृष्टि है तो जातक बहुत ज़्यादा दुखी होगा, व्यर्थ के कार्यों से धन खर्च होगा। केतु की दशा अंतर्दशा मिश्रित फल देगी। तो दोस्तों बात करते हैं युति की। अगर यहाँ पे ketu grah के साथ लग्नेश सूर्य बैठा है तो धन हानि का संकेत है, धन हानि होगी। अगर खर्च का स्वामी चंद्रमा बैठा है तो जातक को धन इकट्ठा करने में काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ेगा। अगर ketu grah के साथ भाग्य का स्वामी मंगल बैठा है तो क्योंकि मंगल चौथे घर का भी स्वामी है, जातक स्थायी संपत्ति का स्वामी बनेगा। अगर ketu grah के साथ बुध बैठा है, जो कि कन्या राशि बुध की है, यहाँ पे बुध उच्च का हो जाएगा तो जातक काफ़ी धनवान होगा, लेकिन खर्च भी होगा केतु की वजह से। अगर बुध यहाँ पे देखो अस्त बैठा है या डिग्री का है, उसका रत्न जरूर धारण करें आप। अगर आपको धन संबंधी परेशानी आ रही है तो बुध का रत्न धारण करें, अगर यहाँ पे केतु के साथ बुध है। अगर ketu grah के साथ बृहस्पति बैठा है तो धन की हानि होगी। यहाँ पे शुक्र बैठा है तब भी धन की हानि होगी। अगर ketu grah के साथ शनि बैठा है तो वाणी में दोष होगा, यानी कि हकलाहट जात हकलाहट होगी थोड़ी सी वाणी में जातक की। तो यहाँ पे भी आप केतु के मंत्रों को सिद्ध जरूर करें। तो दोस्तों बात करते हैं कन्या लगन की kundli की। कन्या लगन की kundli में केतु लग्नेश बुध का शत्रु है। अगर ketu dusre ghar में चला जाएगा जो कि शुक्र की राशि है, तो ये केतु के मित्र की राशि है। फिर भी यहाँ पे केतु कुछ अच्छे फल देगा, कुछ खराब फल देगा। लेकिन अगर kundli में शुक्र ग्रह अच्छा बैठा है, शुक्र ग्रह की प्लेसमेंट kundli में अच्छी है, तो केतु भी यहाँ पे अच्छे फल ही देगा, क्योंकि केतु एक पापी ग्रह है जिसकी वजह से यहाँ पे कुछ खराब फल भी जरूर मिलेंगे। यानी कि जातक को धन जातक कमाता बहुत है, लेकिन धन खर्च भी जातक का जरूर होगा और पारिवारिक सुख में भी कमी आएगी और जातक की वाणी भी कभी-कभी कठोर होगी। इसके अलावा जातक को आँख, नाक और कानों में रोग भी हो सकता है, खासतौर पे केतु की दशा अंतर्दशा में। और यहाँ से केतु की सातवीं दृष्टि पड़ेगी आठवें घर के ऊपर, क्योंकि यहाँ पे राहु होगा तो गुप्त रोग होने की भी संभावना है। तो केतु की दशा अंतर्दशा में जातक धन इकट्ठा नहीं कर पाएगा, धन संबंधी परेशानी जरूर आएगी, खासतौर पे केतु की दशा में। तो काफ़ी संघर्ष करने के बाद ही जातक आमदन के साधन बना पाएगा। कई बार धोखे से हानि उठाने वाला तामसिक भोजन का शौकीन भी जातक होगा। और यहाँ से केतु की पांचवी दृष्टि पड़ेगी छठे घर के ऊपर, छठे घर से रिलेटेड भी जातक को खराब फल मिलेंगे, यानी कि शत्रु परेशान करेंगे, जातक को रोगी होगा, कर्जदार होगा। और दसम भाव पे दृष्टि पड़ने का नौकरी व्यापार संबंधी भी परेशानियां आएंगी। तो यहाँ पर भी आप उपाय करें कि केतु के मंत्रों को एक बार सिद्ध जरूर करें ताकि केतु आपको अच्छे फल ही दे। तो दोस्तों बात करते हैं युति की। अगर ketu grah के साथ खर्च का स्वामी सूर्य यहाँ पे बैठे तो सूर्य नीच का हो जाएगा, जो कि बिल्कुल खराब फल देगा। धन संबंधी धन खर्च होता रहेगा, फजूल खर्ची होगा, परिवार के सुख में कमी, वाणी दोष। यहाँ पे सूर्य की भी शांति करनी होगी क्योंकि सूर्य यहाँ पे नीच का हो जाएगा। अगर चंद्रमा बैठा है यहाँ पे, चंद्रमा भी यहाँ पे कुछ अच्छे फल देगा, कुछ खराब फल देगा। चंद्रमा अच्छे फल ये देगा जातक धन धन तक बहुत कमाता है, लेकिन धन का खर्च न खर्च होता रहेगा।
बुध भी यहाँ पे जातक को धन प्राप्ति संबंधी परेशानियां आएंगी। मंगल बैठे तब भी वाणी में कड़वाहट होगी यहाँ पे अगर मंगल बैठा है। बृहस्पति बैठा है तो माता मकान वाहन के और पत्नी के सुख में कमी आ सकती है। शुक्र बैठा है जातक धनी होगा यहाँ पे, क्योंकि शुक्र तुला राशि का स्वामी है, जातक काफ़ी धनी होगा, लेकिन केतु की वजह से जातक का धन खर्च होगा। तो आप एक काम करें, अगर यहाँ पे शुक्र शुक्र की डिग्री कम है या अस्त बैठा है तो उसका रत्न धारण करें। वैसे भी यहाँ पे आप शुक्र का रत्न धारण कर लें अगर आपको धन संबंधी परेशानी आ रही है, और केतु की शांति करते रहें। तो शनि बैठा है, शनि यहाँ पे उच्च का हो जाएगा, जातक काफ़ी धनी होगा, बहुत ज़्यादा धनवान होगा अगर, लेकिन अगर शनि की डिग्री कम हुई तो धन संबंधी परेशानी आएंगी। अगर शनि की डिग्री कम है या अस्त है तो उसका भी रत्न धारण करें और केतु की शांति करें। तो जातक धनवान जरूर होगा, लेकिन गलत तरीके से धन कमाएगा यहाँ पे शनि अगर बैठा है तो। केतु के लिए आपको पता है कि केतु के मंत्र का जाप करें, ओम केम केतवे नमः का जाप किया करें। तो दोस्तों बात करते हैं तुला लगन की kundli की। तुला लगन की kundli में लग्नेश शुक्र केतु का मित्र है, और अगर ketu dusre ghar में चला जाएगा वृश्च वृश्चिक राशि में तो केतु की ये उच्च राशि कही गई है। वृश्चिक और धनु केतु की उच्च राशियां कही गई हैं, तो जिसकी वजह से यहाँ पे केतु अच्छे फल ही देगा, ज़्यादातर अच्छे फल ही देगा, लेकिन क्योंकि पापी ग्रह है थोड़े बहुत खराब फल भी जरूर देगा। अगर kundli में मंगल अच्छा बैठे, क्योंकि वृश्चिक राशि मंगल की, अगर मंगल अच्छा बैठे तो जातक काफ़ी धनवान होगा, क्योंकि सही फलादेश के लिए मंगल की स्थिति जरूर देख लें, क्योंकि ये धन का स्वामी है, धन का भाव है। तो अगर मंगल अच्छा है तो जातक काफ़ी धनवान होगा, क्योंकि केतु भी यहाँ पे उच्च का बैठा है। परिवार का सुख अच्छा मिलेगा, जातक की वाणी भी कुछ कठोर होगी, लेकिन जातक धनवान जरूर होगा। यहाँ पे केतु जातक को अच्छे फल ही देगा, लेकिन जातक को धन कमाने के लिए काफ़ी कठिन मेहनत करनी पड़ेगी। मुख रोग का भय जातक को लगा रहेगा। कई बार कठोर वाणी के कारण परिवार वालों से लड़ाई झगड़े भी हो सकती हैं। अगर यहाँ पे ketu grah के साथ मंगल बैठे हैं, सूर्य बैठे हैं या गुरु बैठे हैं तो जातक बहुत ही ज़्यादा धनवान होगा और परिवार का सुख जातक को बहुत ही अच्छा मिलेगा यहाँ पे। तो केतु यहाँ पे वैसे ही अच्छे फल ही देगा, क्योंकि ये उच्च राशि का बैठा है। तो पांचवी दृष्टि पड़ेगी छठे घर के ऊपर, जातक कर्जा रोग व शत्रु का नाश करने में सक्षम होगा। और यहाँ से केतु की सातवीं दृष्टि पड़ेगी आठवें घर के ऊपर, यहाँ पे राहु उच्च का होगा तो जातक की आयु लंबी होगी। और यहाँ से केतु की दसवीं दृष्टि पड़ेगी नौकरी व्यापार के ऊपर, नौकरी व्यापार का भी सुख जातक को अच्छा मिलेगा अगर चंद्रमा kundli में अच्छा है। तो केतु की दशा अंतर्दशा अच्छी फल देगी, लेकिन अगर kundli में काल सर्प दो काल सर्प योग हुआ तो दशा खराब फल देगी।
तो अगर यहाँ पे दोस्तों ketu grah के साथ चंद्रमा बैठा है, क्योंकि चंद्रमा वृश्चिक राशि में नीच का हो जाएगा, जिसकी वजह से नेत्र विकार संभव है, यानी कि आंखों में कष्ट हो सकता है। तो यहाँ पे चंद्रमा की भी शांति जरूरी है करनी। सूर्य बैठा है तो सरकार की तरफ से जातक को कोई ना कोई दंड मिल सकता है और धन नाश भी होगा और आंखों में कष्ट भी हो सकता है। मंगल बैठा धन आएगा, मंगल बैठा मंगल अच्छे फल देगा, क्योंकि वृश्चिक राशि मंगल की है, जातक काफी धनवान होगा। बुध बैठा है तो जातक भाग्यशाली होगा। बृहस्पति बैठा है, भाइयों से थोड़ा बहुत विवाद हो सकता है यहाँ पे। तो शनि यहाँ पे बैठा, शनि भी अच्छे फल देगा और शुक्र ग्रह भी यहाँ पे अच्छे फल ही देगा। तो दोस्तों बात करते हैं वृश्चिक लगन की kundli की। वृश्चिक लगन की kundli में अगर ketu dusre ghar में बैठा है, धनु राशि में बैठा है, तो यहाँ पे भी केतु उच्च का माना जाएगा। जो कि मैं पहले भी बता चुका हूँ कि केतु धनु में और वृश्चिक में दोनों में उच्च का माना गया है। तो यहाँ पे भी अगर केतु बैठा है धनु राशि में तो ये उच्च के फल देगा, यानी कि अच्छे फल देगा। जातक बहुत ज़्यादा बुद्धिमान होगा, मेहनती होगा, परंतु कभी बार कठोर वाणी बोलने वाला होगा, अनेक गुप्त युक्तियों से द्वारा धन कमाने वाला होगा। पारिवारिक सुख में भी कुछ ना कोई कमी जरूर आएगी, लेकिन जातक धर्म, ज्योतिष, मंत्र, तंत्र आदि विद्याओं में रुचि रखने वाला होगा। तो अगर यहाँ पे चांद ketu grah के साथ गुरु ग्रह बैठे हैं तो जातक बहुत ही ज़्यादा धनवान होगा, परिवार का सुख बहुत अच्छा मिलेगा यहाँ पे। ऐसा जातक बैंकिंग, फाइनेंस आदि कामों में भी सफल होता है, मकान वान आदि सुखों से युक्त होगा। केतु की पांचवी दृष्टि पड़ेगी छठे घर के ऊपर, जातक शत्रु, रोग और कर्जा का नाश करने वाला होगा। सातवीं दृष्टि पड़ेगी आठवें घर के ऊपर, यहाँ पे क्योंकि राहु उच्च का होगा तो जातक की उम्र लंबी होगी। और यहाँ से नौवीं दृष्टि पड़ेगी दसम भाव के ऊपर, नौकरी व्यापार का सुख जातक को अच्छा मिलेगा, पिता का सुख अच्छा मिलेगा यहाँ पे। तो केतु की दशा अंतर्दशा आपको अच्छे फल देगी। लेकिन दोस्तों धन की सही स्थिति के लिए आप बृहस्पति की स्थिति जरूर देख लें, क्योंकि ये धनु राशि बृहस्पति की है। अगर kundli में बृहस्पति उच्च का बैठा है तो जातक बहुत ज़्यादा धनवान होगा। अगर बृहस्पति बैठा है नीच राशि में, तीसरे घर में बैठा है या छठे आठवें बारहवें घर में बैठा है, तो धन संबंधी परेशानी जातक को बहुत ज़्यादा आएंगी। तो यहाँ पे ketu grah के साथ अगर सूर्य ग्रह बैठा है तो जातक धनी होगा। चंद्र बैठा है तो मानसिक तनाव देगा जातक को। मंगल बैठा है जातक का धन व्यर्थ में खर्च खर्च होगा। बुध बैठा है परिवार वालों से कम बनेगी। बृहस्पति बैठा है जातक अति धनवान होगा, क्योंकि बृहस्पति भी यहाँ पे धनु राशि बृहस्पति की है। अगर शुक्र बैठा है, शुक्र विवाह के बाद जातक धनवान होगा। शनि ग्रह बैठा है अगर यहाँ पे केतु के साथ तो जातक का धन का नाश होगा, परिवार वालों से भी कम बनेगी जातक की।
तो दोस्तों बात करते हैं धनु लगन की कुंडली की। इस लगन कुंडली में अगर ketu dusre ghar में बैठा है जो कि मकर राशि, तो केतु यहाँ पे के, मकर राशि केतु की मूल त्रिकोण राशि कही गई है, जिसकी वजह से यहाँ पे केतु ज़्यादातर अच्छे फल देगा, लेकिन कुछ खराब फल भी जरूर देगा, क्योंकि एक पापी ग्रह है। तो यहाँ पे होने से केतु देखो जातक बुद्धिमान होगा, परंतु कटुभाषी होगा, कठोर वाणी बोलने वाला होगा, जल्दी उत्तेजित होने वाला होगा, नेत्र अथवा मुख संबंधी रोग हो सकते हैं, खासतौर पे केतु की दशा अंतर्दशा में। और केतु की यहाँ से दसम दृष्टि पड़ेगी नौकरी व्यापार संबंधी, नौकरी व्यापार के घर के ऊपर, जिसके कारण जातक को अगर बुध ग्रह की कुंडली में प्लेसमेंट अच्छी है तो जातक को काफ़ी संघर्ष और, और मेहनत के बाद ही आमदन के साधन बनते हैं, परंतु मानसिक तनाव और चिंता भी बनी रहेगी। जातक के ठोडी, माथे या, या घुटनों पर तिल या चोट आदि का निशान हो सकता है। तो यहाँ पे देखो, क्योंकि मूल त्रिकोण राशि में बैठा है तो जातक का जो धन है वो शुभ कामों में खर्च होगा, परिवार वालों का संयोग भी मिलता रहेगा। तो जातक को मुख रोग होने का, मुख रोग होना संभव है यहाँ पे। अगर शनि अच्छा बैठा है तो मुख रोग नहीं होगा। तो केतु की दशा अंतर्दशा शुभ फल देगी यहाँ पे। अगर यहाँ पे ketu grah के साथ सूर्य ग्रह बैठा है, सूर्य भाग्य का स्वामी, लेकिन सूर्य यहाँ पे अच्छे फल देगा, लेकिन थोड़े बहुत खराब फल भी जरूर देगा। जातक धनवान होगा, भाग्यशाली होगा, लेकिन क्योंकि सूर्य शनि की राशि में बैठा है, शत्रु राशि में बैठा है, तो जातक अहंकारी होगा, वाणी घमंडी होगी। अगर चंद्रमा बैठा है जो कि अष्टमेश है, कुंडली का मारकेश है, तो चंद्रमा भी यहाँ पे कुछ खराब फल देगा। जातक की वाणी खराब होगी, जातक का धन भी खर्च फजूल में अधिक होगा। इसके अलावा दोस्तों अगर यहाँ पे ketu grah के साथ मंगल बैठा है, जो कि मंगल यहाँ पे उच्च का हो जाएगा, यहाँ पे जो कि योग कारक है कुंडली का, तो मंगल यहाँ पे बहुत अच्छे फल देगा। जातक महाधनी होगा, बहुत ज़्यादा धनवान होगा, लेकिन जातक क्रोधी होगा और लड़ाकू होगा। जातक की वाणी डांट झगड़े की भावना दिख रहेगी जातक की वाणी में। तो जातक यहाँ पे धनी होगा अगर मंगल बैठा है। अगर मंगल डिग्री कम है अस्त, उसका रत्न जरूर धारण करें यहाँ पे, क्योंकि मंगल यहाँ पे बहुत अच्छे फल देगा। अगर बुध बैठा है जो कि जीवन साथी भाव का भी स्वामी है और दशमेश भी है, तो पत्नी के साथ और पत्नी के साथ झगड़ा यहाँ पे करा सकता है केतु। बृहस्पति यहाँ पे नीच का हो जाएगा, खराब फल देगा। जातक की वाणी गंभीर होगी, धन धीमी गति से जातक के पास आएगा यहाँ पे। शुक्र बैठा है, दांतों में कष्ट होगा, तकलीफ होगी, मुख का रोग भी जातक को हो सकता है अगर यहाँ पे केतु के साथ शुक्र बैठा है, क्योंकि शुक्र कुंडली का मार्केश है। शनि बैठा है, क्योंकि शनि की अपनी राशि जातक अति धनवान होगा, पराक्रमी भी होगा। अगर शनि की डिग्री कम है, अस्त है, तो शनि के रत्न को जरूर आप धारण करें।
तो दोस्तों बात करते हैं मकर लगन की kundli की। केतु इस लगन kundli में मकर लगन वालों के लिए केतु शुभ ग्रह है, क्योंकि लग्नेश शनि की राशि केतु की मूल त्रिकोण राशि कही गई है। और अगर केतु कुंभ राशि में होगा तो ये शनि की राशि यानी कि मित्र राशि है। यहाँ पे केतु ज़्यादातर अच्छे फल ही देगा। तो अच्छे फल क्या देगा? जातक धनवान जरूर होगा, लेकिन धन का खर्च भी अधिक होगा। परिवार का सुख अच्छा मिलेगा, लेकिन कई बार परिवार के कारण जातक को कष्ट भी होगा, कुटुंब के कारण भी कष्ट होगा, क्योंकि मित्र राशि में बैठे थे, जिसकी वजह से ऐसा जातक हिम्मत, साहस, बुद्धि, चतुराई के कारण विपरीत परिस्थितियों को भी काबू करने में सफल हो जाता है। तो यहाँ पे केतु ज़्यादातर अच्छे फल ही देगा। तो सही सही फलादेश के लिए आप शनि ग्रह की प्लेसमेंट जरूर देख लें। अगर शनि अच्छा बैठा है kundli में तो जातक काफ़ी धनवान होगा। यहाँ से पांचवीं दृष्टि पड़ेगी छठे घर के ऊपर, जातक शत्रु, रोग और कर्जा का नाश करने वाला होगा। यहाँ से सातवीं दृष्टि पड़ेगी आठवें घर के ऊपर और यहाँ पे राहु होगा, तो यहाँ पे ये दृष्टि खराब फल देगी, जातक रोगी होगा। यहाँ पे दुर्घटना के भी योग बनते हैं केतु की दशा अंतर्दशा में। तो दोस्तों अगर यहाँ पे ketu grah के साथ सप्तमेश चंद्रमा बैठा है तो केतु के साथ चंद्रमा धन के गड़े में छेद का काम करेगा, जातक यानी कि धन आएगा जरूर लेकिन खर्च होता जाएगा, जातक आर्थिक तंगी में रहेगा। अगर अष्टमेश सूर्य बैठा है जो कि पिता कारक है, पिता के सुख में कमी कर सकता है थोड़ी बहुत ही। मंगल बैठा है, जातक की वाणी में कड़वाहट देगा। अगर केतु के साथ बुध बैठा है, धन प्राप्ति में रुकावट। अगर बृहस्पति बैठा है, मित्रों से रिश्तेदारों से कम बनेगी। अगर शुक्र बैठा है, वाणी खराब होगी थोड़ी सी। शनि बैठा है, शनि यहाँ पे जातक बहुत ज़्यादा धनवान होगा, लेकिन जातक का धन भी खर्च होता रहेगा केतु की वजह से। तो केतु को यहाँ पे शांत करें। शनि अगर डिग्री कम है, अस्त है, उसका रत्न जरूर धारण करें आप यहाँ पे। तो दोस्तों बात करते हैं कुंभ लगन की kundli की। कुंभ लगन की kundli में लग्नेश शनि केतु का मित्र है और केतु अगर dusre ghar में चला जाएगा मीन राशि में, तो मीन राशि केतु की मूल त्रिकोण राशि कही गई है, यानी कि ये अपना ही घर कहा गया केतु का। मीन राशि केतु की खुद की राशि कही गई, तो यहाँ पे ज़्यादातर केतु अच्छे फल देगा, लेकिन थोड़े बहुत खराब फल भी जरूर देगा क्योंकि ये पापी ग्रह है। तो सही फलादेश के लिए दोस्तों आप बुध ग्रह बृहस्पति की प्लेसमेंट जरूर देखें, क्योंकि मीन राशि बृहस्पति की है। अगर बृहस्पति kundli में अच्छा है तो जातक काफ़ी धनवान होगा।
अगर बृहस्पति कुंडली में खराब बैठा है तो धन संबंधी परेशानियां जरूर आएंगी। तो ऐसे जातकों को केतु की वजह से धन की कमी का सामना जरूर करना पड़ेगा। कुटुंब में भी क्लेश रहता है, परिवार वालों से कई बार लड़ाई झगड़े होते हैं, लेकिन जातक अपनी कठोर मेहनत और न्याय के मार्ग पर चलकर धन प्राप्ति के प्रयत्नों में सफलता प्राप्त अवश्य करता है। जातक अपनी किस्मत खुद चमकाता है। यहाँ से सातवीं दृष्टि पड़ेगी कन्या राशि के ऊपर, जिसकी वजह से ऐसे जातक अपने शत्रुओं को समाप्त करने में सफल होते हैं। तो केतु की दशा अंतर्दशा थोड़ी आर्थिक कठिनाइयों के साथ जातक को आगे बढ़ाएगी, यानी कि अच्छे फल ही देगी लेकिन थोड़े बहुत खराब फल देगी। तो जातक धैर्यवान होगा, बुद्धिमान होगा, मेहनती होगा, नीति के अनुसार आचरण करने वाला होगा, स्पष्टवादी होगा। कई बार कटुभाषी और मुख्य रोग से पीड़ित होने की भी संभावना है। पारिवारिक सुख में थोड़ी बहुत ही कमी आ सकती है, लेकिन ज़्यादातर यहाँ पे केतु अच्छे फल ही देगा। तो इसके अलावा केतु की दसवीं दृष्टि पड़ेगी नौकरी व्यापार के ऊपर, जो कि केतु की उच्च राशि है, तो नौकरी व्यापार का सुख जातक को अच्छा मिलेगा। तो दोस्तों यहाँ पे अगर ketu grah के साथ सप्तमेश सूर्य ग्रह बैठा है तो जातक का आत्मबल कमजोर होगा, जातक की वाणी भी थोड़ी सी कठोर होगी। अगर ketu grah के साथ छठे घर का स्वामी जो कि मार्गेश कुंडली का चंद्रमा बैठा है तो जातक की निर्णय शक्ति कमजोर होगी। धन का खर्च भी अचानक होगा, धन का खर्च भी जातक का रोगों के ऊपर होगा, शत्रु रोग और कर्जा के ऊपर जातक का धन खर्च अधिक होगा। अगर मंगल बैठा है तो जातक लड़ाकू होगा, जिससे शत्रु अचानक पैदा होंगे। बुध बैठा है तो विद्या अध्ययन में रुकावट आएंगी, क्योंकि बुध पंचमेश है, बुध यहाँ पे नीच का हो जाएगा। बुध संतान संबंधी खराब फल देगा, विद्या पढ़ाई संबंधी भी खराब फल देगा। अगर बृहस्पति बैठा है जातक धनी होगा, क्योंकि बृहस्पति मीन राशि का स्वामी है तो बृहस्पति अच्छे फल देगा, पर खर्च भी अधिक होगा। अगर यहाँ पे बृहस्पति डिग्री कम है, अस्त बैठा, आप उसका रत्न जरूर धारण करें। यहाँ पे शुक्र बैठा, शुक्र भी अच्छे फल देगा, क्योंकि मीन राशि शुक्र की उच्च राशि है, जातक काफी धनवान होगा। तो अगर शुक्र की भी डिग्री कम है तो शुक्र का भी रत्न आप धारण करें। शनि बैठा है, व्यर्थ के खर्च देगा, पर मेहनत का लाभ नहीं होने देगा जातक। तो केतु के दोस्तों, केतु के लिए आप एक बार जरूर करें कि आप केतु के मंत्रों को सिद्ध जरूर कर लें। केतु का मंत्र सिंपल है, ओम केम केतवे नमः। इसकी एक संख्या होती है, उसे आप कंप्लीट कर लें, जिसकी वजह से यहाँ पे आपको केतु अच्छे वाली देगा।
तो दोस्तों बात करते हैं मीन लगन की कुंडली की। मीन लगन की कुंडली में लग्नेश बृहस्पति केतु का मित्र है। अगर ketu dusre ghar में चला जाएगा मेष राशि में तो यहाँ पे केतु कुछ अच्छे फल देगा, कुछ खराब फल देगा। धन के घर में बैठे जातक काफ़ी धन कमाएगा, लेकिन धन का खर्च भी जरूर होगा। तो धन की स्थिति देखने के लिए मंगल की प्लेसमेंट जरूर देख लें। अगर मंगल अच्छा बैठा है कुंडली में तो जातक काफ़ी धनवान होगा। अगर मंगल ही चला जाएगा नीच राशि में छठे आठवें बारहवें घर में तो धन संबंधी परेशानी जरूर आएगी। जातक कठिन मेहनत करने वाला होगा, जातक की भाषा भी कड़वी होगी, तो कभी-कभी आकस्मिक रूप से धन की प्राप्ति भी होगी। तो यहाँ पे केतु कुछ अच्छे फल भी देगा जातक को। जातक बुद्धिमान होगा, मेहनती होगा, स्पष्ट वक्ता होगा, धैर्यवान होगा। ऐसा जातक बिजनेस में गुप्त युक्तियों द्वारा कठोर मेहनत से धन कमाने में सफल होगा, लेकिन पारिवारिक उलझनों के कारण परेशान भी रहता है, क्योंकि परिवार का भी घर है तो परिवार से भी थोड़ा बहुत परेशानी जातक को रहेंगी, गुप्त चिंताएं भी रहेंगी यहाँ पे। वैसे केतु की दशा अंतर्दशा शुभ फल देगी। यहाँ पे नेत्र रोग, मुख रोग भी जातक को हो सकता है। तो दोस्तों अगर यहाँ पे ketu grah के साथ उच्च का सूर्य ग्रह बैठा तो जातक महाधनी होगा, बहुत ज़्यादा धन कमाएगा, लेकिन आर्थिक परेशानियों का सामना भी जातक को करना पड़ेगा, यानी कि व्यर्थ का खर्च भी जरूर होगा यहाँ पे। तो।